नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही जबरदस्त वीडियो लेकर आए हैं। बस चुटकी भर नमक, इसकी ताकत जानकर हैरान हो जाएंगे। आपको जीवन भर मालामाल रखने के लिए काफी है एक चुटकी भर नमक। जी हां दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में नमक के कुछ ऐसे ही खतरनाक और जबरदस्त टोटकों के बारे में बताने वाले हैं, जिन्हें अगर आप अपनाते हैं तो आपके जीवन से नकारात्मकता हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और पैसों की तंगी का सामना आपको कभी भी नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, नमक के अंदर आकर्षण शक्ति के कारण घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। नमक के उपयोग से राहु और केतु के अशुभ प्रभाव भी नष्ट हो जाते हैं। साथ ही इसका ठीक से उपयोग करने से घर परिवार में हमेशा सुख और दोस्तों, शास्त्रों में बताए गए कुछ उपाय इतने ही शक्तिशाली व चमत्कारी होते हैं कि जिन्हें करते ही परिणाम देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कुछ खास मंत्र होते हैं जो कि चमत्कारी होते हैं, जिन्हें करते ही सामने वाला व्यक्ति प्रभावित हो जाता है। जिस प्रकार से वशीकरण मंत्र होता है, जिसे याद करते ही सामने वाला व्यक्ति वशीभूत हो जाता है, उसी प्रकार हमारे ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जो कि अपने आप में ही चमत्कारी और विशेष होते हैं, जिन्हें करते ही परिणाम देखने को मिलते हैं। इन उपायों को करने मात्र से ही धन का आगमन शुरू हो जाता है। बहुत सारे लोगों के जीवन में ये परेशानी रहती है कि वे जीवन में जितना भी प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन धन उन्हें मिल ही नहीं पाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हम आपको उपाय बताएंगे, एक बार इसे अपना कर देखिए और वीडियो को पूरा अंत तक देखिए ताकि आपको पूरे उपाय की जानकारी हो सके। एक बार इस उपाय को अपना करके देखिए, निश्चित रूप से ही धन का आगमन शुरू हो जाएगा। शांति के साथ समृद्धि भी बढ़ती है। आज की इस वीडियो में हम आपको नमक के कुछ ऐसे ही उपयोग बताएंगे जिसे अपनाकर आप अपने घर में सुख, समृद्धि, शांति और धन वैभव में बढ़ोतरी कर सकते हैं। दोस्तों, नमक पिसा हुआ भी होता है और साबुत भी होता है। आपको पहले उपाय के लिए साबुत नमक का या फिर आपको कहें कि डली वाला नमक को एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बांध दें। इसे आप अपने ऑफिस के मेन गेट पर भी टांग सकते हैं। नमक का यह उपाय करने से घर में या फिर ऑफिस में किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी नहीं रहती है। साथ ही घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। रात को सोने से पहले नमक के पानी से हाथ पैर धोने से अच्छी नींद आती है। साथ ही राहु केतु का अगर कोई दुष्प्रभाव है तो वह भी नष्ट हो जाता है। इसके लिए आपको एक चम्मच पिसा हुआ नमक लेना है और एक बाल्टी पानी में इसे डालकर अपने हाथ मुंह को अच्छे प्रकार से धो लेना है। साथ ही आपको ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से राहुवे नमः, इस मंत्र का जाप करना है। जितनी देर आप हाथ मुंह धोएंगे उतनी देर तक आप इस मंत्र का जाप करते रहे। इस प्रकार से अपने हाथ और पैर को अच्छी तरह से धोने के बाद आपको एक और जहां नींद अच्छी आती है, वहीं पर आपकी कुंडली से राहु केतु का जितना भी दुष्प्रभाव है वह हमेशा के लिए नष्ट हो जाता है। अगर आप इस प्रकार के उपाय को हर रोज नहीं कर सकते हैं तो आप इसे हफ्ते में एक बार तो अवश्य करें। अगर आप इस उपाय को हफ्ते में केवल एक ही बार करना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे उपयुक्त दिन है शनिवार। शनिवार को इस उपाय को अवश्य करें। वैसे तो इस उपाय को हर रोज ही करना चाहिए। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आपको एक बाल्टी पानी में थोड़ा सा नमक डालकर उन्हें हफ्ते में एक बार नमक वाले पानी से अवश्य नहलाना चाहिए। इससे बच्चों को लगी हुई नजर और नजर के कारण होने वाले सभी बुरे और दुष्प्रभाव बच्चों के ऊपर से नष्ट हो जाते हैं। शास्त्रों में राहु केतु को छाया ग्रह माना गया है। वास्तु के अनुसार नमक और कांच दोनों ही राहु से संबंधित वस्तुएं हैं और नकारात्मकता का ऊर्जा का कारक आपके घर में कांच की वस्तुएं ही होती है। ऐसे में कांच की कटोरी में नमक भरकर बाथरूम में रखने से राहु का नकारात्मक असर बिल्कुल खत्म हो जाता है और सकारात्मकता का प्रभाव आपके घर में रहता है। अगर आप यह उपाय कर रहे हैं तो आपको इसमें ध्यान रखना है कि आप प्रत्येक हफ्ते इस नमक को बदलते रहेंगे और पुराने नमक को अपने घर के टॉयलेट में डाल देंगे। घर परिवार में आए दिन अगर कलेश और झगड़े बने रहते हैं तो आप नमक के पानी से पूरे घर में पोंछा लगाएं। वास्तुशास्त्र के मुताबिक इस उपाय को करने से घर में सकारात्मकता का संचार होता है और घर के सदस्यों के बीच में प्रेम और सौहार्द बना रहता है। वहीं आपके घर में धन की आवक के सभी मार्ग खुल जाते हैं। इस उपाय को अगर आप हर रोज ना कर पाए तो कम से कम मंगलवार के दिन अवश्य करें। नमक को दोस्तों कभी भी स्टील और लोहे के बने बर्तनों में नहीं रखना चाहिए, बल्कि नमक को कांच के जार में भरकर रखना चाहिए। अगर संभव हो तो नमक के जार में तीन चार लौंग अवश्य रख देने चाहिए। ऐसा करने से घर में हमेशा ही सुख शांति और धन वैभव बना रहता है और कभी भी आपके घर में धन की कमी नहीं होती है। आपकी तिजोरी हमेशा ही नोटों से भरी रहती है। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली।